नमस्ते दोस्तों, RealQuickInfo चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। कृपया हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करके आगे जरूर शेयर करिए। अब आप हमारे Patron यानी कि संरक्षक भी बन सकते हैं। आइए अब हम अपने आज के RealQuickAnalysis के बारे में चर्चा करते हैं। आप तो जानते हैं दिनों दिन पाकिस्तान और रूस के बीच प्यार बढ़ता चला जा रहा है। अभी हाल में खबरें आई थी कि पाकिस्तान रूस से 600 T ninety tank, S four hundred, MiG thirty five लड़ाकू विमान खरीदने के लिए बातचीत कर रहा है। हाल ही में हमने चर्चा की थी कि दुनिया का सबसे अमीर देश पाकिस्तान रूस से 9 बिलियन डॉलर की कीमत पर हथियार खरीदने के लिए चेकबुक लिए घूम रहा है। यह कहना गलत नहीं होगा कि प्यार की ये आग दोनों तरफ लगी हुई है। अभी थोड़े समय पहले खबरें आई थी कि पाकिस्तान के ऑयल, गैस, बिजली और पानी जैसे सेक्टर में रूस 14 बिलियन डॉलर का निवेश करने का सोच रहा है, जबकि पाकिस्तान और रूस के बीच याराना इतने ऊंचे लेवल पर पहुंच चुका है। लेकिन तभी हम सभी को शक होता था कि कहीं इतने हसीन सपने केवल रावलपिंडी में ही तो नहीं देखे जा रहे हैं। जब यह खबरें महंगाई की मार झेल रहे पाकिस्तानियों के घमंड को और अधिक भड़का देती हैं और रूस को इन खबरों से भारत के खिलाफ मोलभाव करने की और अधिक शक्ति मिल जाती हो, तो यह नेचुरल है कि रूस और पाकिस्तान ने इस गहराती दोस्ती का कभी खंडन करने की जरूरत नहीं समझी। आप जानते हैं पिछले सप्ताह दुनिया में गरीबों के सबसे बड़े मेले का आयोजन चीन में किया गया था, जिसमें चीन के राजा के अलावा रूस के राष्ट्रपति ने भी भाग लिया था। कहने की जरूरत नहीं है, दुनिया के इतिहास के सबसे ईमानदार आदमी Imran Khan पाकिस्तान की तरफ से इस महफिल में तशरीफ लाए थे। जबकि पाकिस्तान रूस से हथियार खरीदने के लिए 9 बिलियन डॉलर जेब में लिए घूम रहा हो और रूस पाकिस्तान में 14 बिलियन डॉलर निवेश करने के लिए प्रोजेक्ट तलाश रहा हो, तो यह बड़ा ही स्वाभाविक बात होनी चाहिए थी कि पुतिन खान साहिब को दुनिया के सामने अपने गले लगा लेते, ताकि दुनिया को भी पता लगता कि पाकिस्तान कितना इम्पोर्टेंट देश है, ताकि दुनिया भौचक्की होकर देखती कि पाकिस्तान की एक जेब में चीन का राजा है तो दूसरी जेब में रूस के राष्ट्रपति। इसी बीच पाकिस्तान के अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून में छपी खबर के मुताबिक भारत में पाकिस्तान के पूर्व राजदूत के अनुसार ऐसा हो नहीं सकता कि पाकिस्तान ने राष्ट्रपति पुतिन से मिलने का वक्त ना मांगा हो, लेकिन दो दोस्त पाकिस्तान और रूस इतने बड़े मेले में भी नहीं मिल पाए। पाकिस्तान की आधिकारिक प्रतिक्रिया के अनुसार पाकिस्तान ने राष्ट्रपति पुतिन से मिलने का समय ही नहीं मांगा। हाँ, यह बात भी सही हो सकती है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से मिलने के लिए तो रूस के राष्ट्रपति को समय मांगना चाहिए था। दिल को तसल्ली देने वाला दूसरा कारण यह बताया जा रहा है कि राष्ट्रपति पुतिन बड़े व्यस्त थे, इसलिए वह खान साहब से मिलने का समय नहीं निकाल पाए। रूस के लिए 9 बिलियन डॉलर का व्यापार दांव पर लगा है, इसलिए यह एक्सेप्ट करने में थोड़ी सी परेशानी होती है कि राष्ट्रपति पुतिन प्रधानमंत्री Imran Khan से मिलने के लिए 5 मिनट तक का समय नहीं निकाल पाए। जब राष्ट्रपति पुतिन नॉर्थ कोरिया के लीडर किम से रूस में मिलने का समय निकाल सकते थे, तो दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से मिलने का समय वह क्यों नहीं निकाल पाए।
दोस्तों, हमने यह स्टोरी किचन में नहीं पकाई है। पाकिस्तान के अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अनुसार बेल्ट एंड रोड फोरम में राष्ट्रपति पुतिन से मिलने के लिए समय का जुगाड़ न कर पाना पाकिस्तान की सबसे बड़ी असफलता थी। आप तो जानते हैं इसके कई कारण थे, जिसके कारण राष्ट्रपति पुतिन ने प्रधानमंत्री इमरान खान से मिलने के पाँच मिनट तक वेस्ट करना उचित नहीं समझा। लेकिन यह बात सही जान पड़ती है कि पाकिस्तान रूस से 9 बिलियन डॉलर के हथियार खरीदने वाला है और रूस पाकिस्तान में 14 बिलियन डॉलर निवेश करने वाला है। ये सभी रावलपिंडी के ऑफिसर्स मेस में ही पकाए गए झूठ थे। दोस्तों, खान साहिब को राष्ट्रपति पुतिन के साथ अगर बैठने और फोटो खिंचवाने का मौका भी मिल जाता तो हमारे भोले भाले पाकिस्तानी दर्शक आज ज़मीन पर ही जन्नत का मजा ले रहे होते। कोई बात नहीं, एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस बार की बेल्ट एंड रोड फोरम में सैंतीस राष्ट्र के सर्वोच्च नेताओं ने भाग लिया, लेकिन चीन के राजा के अलावा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री केवल अन्य दो देशों के लीडर्स से मिल पाए। इन चार दिनों में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने चीन में कौन से गुल खिलाए, यह तो केवल वही जानते होंगे। हो सकता है पाकिस्तान के डिप्लोमेट्स को बीजिंग में घूमना ज़्यादा अच्छा लग रहा हो। वैसे भी आजकल टूरिज्म बढ़ाने पर पाकिस्तान बहुत ध्यान दे रहा है। कोई बात नहीं, पाकिस्तान को दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। जल्द ही राष्ट्रपति पुतिन दौड़े दौड़े पाकिस्तान आएंगे और पाकिस्तान से विनती भी करेंगे कि थोड़े समय के लिए ही सही पाकिस्तान रूस के ऊपर डॉलर की बारिश कर दे। आज का दोस्तों आसान सवाल यह है, बेल्ट एंड रोड फोरम के दौरान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अपने किस जिगरी दोस्त से नहीं मिल पाए? आप अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। हमारे कई दर्शकों ने पिछले वीडियो में पूछे गए सवाल का बिल्कुल सही जवाब दिया था और उन सभी व्यूअर्स में से आज के लकी विनर हैं लुक शर्मा। इस वीडियो को बनाते समय हमने कुछ ऑनलाइन लेख पढ़े थे, आपको उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करके आगे शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन पर प्रेस करें और भविष्य में ऐसे ही और नई videos देखें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।